नमस्कार, NEXT9NEWS देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ pragya singh। साल 2024 में LoksabhaChunav होने जा रहे हैं। ऐसे में तमाम दावे किए जा रहे हैं उत्तर प्रदेश की सियासत में कि क्या भारतीय जनता पार्टी को अब यूपी की सियासत से बाहर निकाल पाएगी समाजवादी पार्टी। akhilesh yadav जो सीधे-सीधे पार्टी को संभालते हुए नजर आ रहे हैं विपक्षी दलों के बीच, तो वहीं जमीनी स्तर पर काम करते हुए नजर आ रही हैं उनकी पत्नी और मैनपुरी से सांसद DimpleYadav। DimpleYadav की खासियत यह है कि वो पार्टी को जमीनी स्तर पर मजबूत करती है। कार्यकर्ताओं के साथ वो जगह-जगह जाकर जनता के बीच उस संदेश को देती हैं जो संदेश हमेशा से नेताजी देते रहे, और यही वजह है कि DimpleYadav को जनता भी प्यार दे रही है। यूं तो यादव कुनबे में दो बहू हैं, लेकिन चर्चा DimpleYadav की ही है। aparna yadav भले ही यादव परिवार की बहू तो है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का दामन थामने के बाद कहीं ना कहीं वो पूरी तरह से यादव कुनबे से अलग होती हुई ही नजर आई। बहरहाल DimpleYadav की अगर बात करें तो DimpleYadav की एक और खासियत है। वो खासियत है कि वो रूठों को मनाना बहुत अच्छे से जानते हैं, चाहे shivpal yadav हो या मायावती हो। मायावती जो DimpleYadav को अपनी बड़ी बहू मानती हैं। यहां पर आपको बता दें कि akhilesh yadav को भले ही मायावती बुरा भला कहती हुई नजर आई हो, लेकिन DimpleYadav को लेकर मायावती ने कभी कुछ नहीं कहा। वो उन्हें आज भी बड़ी बहू के तौर पर देखती हैं और बहू की तरह प्यार भी देती हुई नजर आते हैं, यहां तक कि उन्हें अपनी बेटी मानते हैं। वो DimpleYadav क्या अब एक और दीवार को गिराती हुई नजर आएंगी? ये दीवार AzamKhan और akhilesh yadav के बीच है। दरअसल नेताजी के निधन के बाद shivpal yadav की तो वापसी यादव कुनबे में हो गई, लेकिन AzamKhan अखिलेश और यादव परिवार से दूर होते नजर आए, क्योंकि यहां पर देखा गया कि वो जेल में रहते हुए नजर आए, कभी किसी मामले में तो कभी किसी मामले में। मौजूदा समय में AzamKhan दो जन प्रमाण पत्र से जुड़े मामले में फिलहाल सजा काट रहे हैं। सीतापुर जेल में बंद AzamKhan ने साफ तौर पर कहा कि उनकी जान को खतरा है। जब उनके खिलाफ अदालत का फैसला आया, अदालत के फैसले को चुनौती देते हुए वे अदालत, वो उच्च अदालत का दरवाजा भी खटखटाते हुए नजर आए। लेकिन यहां पर देखा गया कि akhilesh yadav ने AzamKhan को लेकर मानो पूरी तरह से आंखें मूंद ली हो, लेकिन DimpleYadav अभी भी AzamKhan को भूली नहीं है। वे उन्हें जाहिर तौर पर अपने ससुर के तौर पर ही देखते हैं, क्योंकि नेताजी के साथ azamkhan का गहरा रिश्ता था। सपा को एक समय में इन तीन नेताओं ने ही संभाला था, azamkhan हो, मुलायम सिंह यादव हो और shivpal yadav. azamkhan को क्या यहां पर अब पार्टी में वापस लाती हुई DimpleYadav नजर आ सकती है? क्योंकि वो DimpleYadav ही थी जिन्होंने चाचा shivpal yadav की वापसी पार्टी और परिवार दोनों में करवाई। अखिलेश और shivpal yadav के बीच की तल्खी को DimpleYadav ने ही मिटाया था। क्या अब एक बार फिर से इस बड़ी पहल को करती हुई DimpleYadav नजर आएंगी? क्योंकि LoksabhaChunav सर पर है और ऐसे में बार-बार जिस तरीके से azamkhan अपनी जान का खतरा बताते हुए नजर आ रहे हैं, क्या जान का खतरा देखते हुए akhilesh yadav और DimpleYadav azamkhan से मुलाकात करते हुए नजर आ सकते हैं, जिसके कयास बार-बार लगाए जा रहे हैं। क्या है आपकी राय? कमेंट बॉक्स में आप शेयर कर सकते हैं इस पूरी रिपोर्ट को लेकर। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।